नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल में। इस वीडियो के अंदर अब भी हम लोग लूसेंट सामान्य ज्ञान इससे रिलेटेड जो है इम्पोर्टेंट 40+ क्वेश्चन इस वीडियो में देखने वाले हैं, जो कि आपके आने वाले एग्जाम से railway, group D, SSC, UP police, लेखपाल और आने वाले सभी प्रतियोगिता परीक्षा के लिए काफ़ी इम्पोर्टेंट है। तो दोस्तों आप इस वीडियो को बहुत ध्यान से लास्ट तक देखिए। चैनल पर नया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन यानी जो घंटे का निशान है उसे ज़रूर से ऑन कर दें। तो चलिए शुरू करते हैं। देखिए यहाँ पर हमारा पहला क्वेश्चन दिया गया है, उस देश का नाम बताइए जिसके पास परमाणु हथियार नहीं है। तो देखिए करेक्ट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा, जापान के पास जो है परमाणु हथियार नहीं है। इसके अलावा दुनिया में सिर्फ 9 देशों के पास जो है परमाणु हथियार है। अमेरिका, रूस, ब्रिटेन, फ्रांस, चीन, भारत, पाकिस्तान, इजराइल और उत्तर कोरिया। टोटल 9 देशों के पास जो है परमाणु हथियार है। अंतर्राष्ट्रीय परमाणु ऊर्जा एजेंसी इसका गठन कब किया गया था? 29 जुलाई 1957 को, 29 जुलाई 1957 को जो है इसका गठन किया गया था। और इसका मुख्यालय कहाँ पर स्थित है? तो ऑस्ट्रिया के वियना शहर में। आपको याद रखना है, ऑस्ट्रिया के वियना शहर में जो है अंतर्राष्ट्रीय परमाणु ऊर्जा एजेंसी का मुख्यालय है। क्वेश्चन नंबर 2 है, निम्नलिखित में से क्या कंप्यूटर के सामान्य प्रदर्शन यानी जनरल परफॉर्मेंस को प्रभावित नहीं करता है? तो ग्राफिक्स कार्ड का आकार। ठीक है, ग्राफिक्स कार्ड का आकार जो है कंप्यूटर के सामान्य प्रदर्शन को प्रभावित नहीं करता है। करेक्ट आंसर ये हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 3 है, क्लोरोफिल में निम्नलिखित में से कौन सा तत्व उपस्थित होता है? वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। क्लोरोफिल में कौन सा तत्व उपस्थित होता है? तो इसमें जो है मैग्नीशियम उपस्थित होता है। ठीक है, आंसर हो जाएगा डी। इसके अलावा पत्तियों का जो हरा रंग होता है वो किसके कारण से होता है? तो क्लोरोफिल के उपस्थिति के कारण से होता है, आपको याद रखना है। क्वेश्चन नंबर 4 है, भारत में स्थित उस केंद्र का नाम बताइए जिसका उपयोग उपग्रहों को प्रक्षेपित करने के लिए किया जाता है। तो उपग्रहों को प्रक्षेपित करने के लिए जो है व्हीलर आइलैंड का उपयोग किया जाता है। ठीक है, तो करेक्ट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर, इसके अलावा प्रमुख अंतरिक्ष कार्यक्रम केंद्र और उनकी स्थिति यहाँ पर हमने लिखे हैं। पहला दिया गया है अर्धचालक प्रयोगशाला कहाँ पर है? चंडीगढ़ में है। विक्रम साराभाई अंतरिक्ष केंद्र तिरुवनंतपुरम में है। इसरो लायसन कार्यक्रम मुंबई में है। मास्टर नियंत्रण प्रतिष्ठान भोपाल में है। सौर वेधशाला उदयपुर में है। राष्ट्रीय वायुमंडल अनुसंधान प्रयोगशाला कहाँ पर है? तिरुपति में है। आपको याद रखना है। क्वेश्चन नंबर 5 है, HTTP में P किसके लिए प्रयुक्त हुआ है? तो P का यहाँ पर आपको फुल फॉर्म बताना है HTTP में। तो प्रोटोकॉल यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। HTTP की बात करें तो इसका फुल फॉर्म होगा हाइपर टेक्स्ट Text transfer protocol. याद रखना है। पी किसके लिए प्रयुक्त हुआ है? तो प्रोटोकॉल के लिए प्रयुक्त हुआ है। सी आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 6 है, इनमें से किसकी कमी के कारण रक्त का थक्का नहीं बनता है? किसकी कमी के कारण रक्त जो है थक्का नहीं बनता है? तो विटामिन के की कमी के कारण से नहीं बनता है। सी आंसर हो जाएगा। विटामिन और कमी से होने वाले रोग यहाँ पर हमने लिखे हैं। विटामिन ई की बात करें तो इसकी कमी से जनन क्षमता की कमी, जननांग तथा पेशियाँ कमजोर हो जाती है। विटामिन के ये तो अभी हमने बताया कि रक्त जो है थक्का नहीं बनता है इसकी वजह मतलब इसकी कमी से। विटामिन बी की कमी से बेरी बेरी होता है और विटामिन सी की कमी से रक्त क्षीणता, तंत्रिका तंत्र की गड़बड़ियाँ होती है। याद रखना है आपको। मिथाइल आइसोसाइनेट के दुर्घटनावश रिसाव के कारण 1984 में घटित भोपाल गैस त्रासदी के लिए उत्तरदायी कंपनी का नाम क्या था? तो किस कंपनी से ये गैस जो थी मिथाइल आइसोसाइनेट, तो ये इसका रिसाव हुआ था, तो उस कंपनी का नाम था यूनियन कार्बाइड। याद रखना है आपको, यूनियन कार्बाइड से 1984 को जो है मिथाइल आइसोसाइनाइड रिसाव हुआ, जिसमें हजारों लोगों की मृत्यु हुई थी। बी आंसर हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन सा सर्वर आईपी एड्रेस को डोमेन नामों में परिवर्तित करता है? कौन सा सर्वर आईपी एड्रेस को डोमेन नामों में परिवर्तित करता है? तो डीएनएस परिवर्तित करता है। बी आंसर हो जाएगा। एंटीबायोटिक्स के बारे में इनमें से कौन सा कथन सही नहीं है? एंटीबायोटिक्स के बारे में कौन सा कथन सही नहीं है? तीसरा कथन यहाँ पर सही नहीं है। एंटीबायोटिक्स के दुष्प्रभाव में चेचक, फाइलेरिया और डिप्थीरिया शामिल हो सकते हैं, तो ये कथन गलत है, याद रखना है। ग्रामीण क्षेत्रों में यात्रा करते समय हम कई क्षेत्रों में लाल रंग की मिट्टी देखते हैं। मिट्टी ऐसा रंग होने का क्या कारण है? मिट्टी का ऐसा रंग होने का क्या कारण है? तो देखिए मिट्टी का ऐसा रंग जो है फेरिक ऑक्साइड की प्रचुरता के कारण से होता है। सी आंसर हो जाएगा। इसके अलावा जलोढ़ मिट्टी की बात करें तो जलोढ़ मिट्टी का निर्माण नदियों के निक्षेपण से होता है। जलोढ़ मिट्टी में नाइट्रोजन एवं फास्फोरस की मात्रा कम होती है। बांगर पुरानी जलोढ़ मिट्टी को कहते हैं। बांगर जो है पुरानी जो जलोढ़ मिट्टी है उसको कहते हैं, और खादर जो है नए जलोढ़ मिट्टी को कहा जाता है। काली मिट्टी का निर्माण ज्वालामुखी के उद्गार के कारण बैसाल्ट चट्टान के निर्माण से हुई है। बैसाल्ट चट्टान के निर्माण होने से हुई है। काली मिट्टी को रेगुर मिट्टी कहा जाता है। लैटराइट मिट्टी में लौह ऑक्साइड और एल्युमिनियम ऑक्साइड एल्युमिनियम ऑक्साइड अधिक मात्रा में होता है। निम्नलिखित में से कौन सा कथन मैंग्रोव वनों के बारे में सही नहीं है? तो देखिए करेक्ट आंसर बी हो जाएगा। मैंग्रोव वृक्ष ऑक्सीजन समृद्ध मृदा वाले क्षेत्र में उगते हैं, तो ये कथन गलत है। ठीक है, क्वेश्चन नंबर 12 है, उस गैस का नाम बताइए जो विक टाइप लाइटर में भरी जाती है। तो विक टाइप लाइटर में कौन सी गैस भरी जाती है? ब्यूटेन गैस, याद रखना है, ब्यूटेन गैस भरी जाती है। बी आंसर हो जाएगा। इसके अलावा एलपीजी की बात करें तो एलपीजी में मुख्यतः प्रोपेन, नॉर्मल ब्यूटेन और आइसोब्यूटेन होता है। एलपीजी में दुर्गंध के लिए इथाइल मार्केप्टन मिलाया जाता है। मीथेन को मार्श गैस भी कहा जाता है। बायोगैस में मीथेन 75% तक होता है, याद रखना है। निम्नलिखित में से कौन सी नेविगेशन उपग्रह प्रणाली नहीं है? कौन सी नेविगेशन उपग्रह प्रणाली नहीं है? तो MEO जो है ये नेविगेशन उपग्रह प्रणाली नहीं है। बाकी नाविक, BDS, Galileo तीनों जो है नेविगेशन उपग्रह प्रणाली है। निम्नलिखित में से क्या ग्लोबल वार्मिंग के कारण नहीं होता है? निम्नलिखित में से क्या ग्लोबल वार्मिंग के कारण नहीं होता है? तो करेक्ट आंसर डी हो जाएगा, समुचित वर्षा नहीं होता है, डी आंसर हो जाएगा। निम्नलिखित में से किस संस्थान ने वाटर शेड प्रबंधन कार्यक्रम को बेहतर बनाने के लिए नीरांचल राष्ट्रीय वाटर शेड परियोजना को सहयोग प्रदान किया? किसने किया था? तो ये किया था सहयोग प्रदान विश्व बैंक ने। ठीक है, सी आंसर हो जाएगा। राजा राम मोहन राय के संबंध में इनमें से कौन सा कथन सही नहीं है? तो देखिए राजा राम मोहन, यहाँ पर चौथा कथन जो है सही नहीं है। इन्होंने आर्य समाज की स्थापना की थी, तो आर्य समाज की स्थापना इन्होंने नहीं की थी, दयानंद सरस्वती ने मतलब आर्य समाज की स्थापना किया था। बाकी तीनों जो है राजा राम मोहन राय के संबंध में करेक्ट है। उन्हें आधुनिक भारत के पुनर्जागरण का अग्रदूत माना जाता है। वह सभी मानवों की सामाजिक समता में विश्वास रखते थे। उन्हें a gift to monotheist नामक पुस्तक लिखी थी। यहाँ पर ये तीनों ऑप्शन करेक्ट है, चौथा इनकरेक्ट है, गलत, तो आंसर हो जाएगा डी। निम्नलिखित में से किस आंदोलन का आरंभ डांडी यात्रा से हुआ था? तो सविनय के आंदोलन का आरंभ जो है डांडी यात्रा से हुआ था, सी आंसर हो जाएगा। दोस्तों यदि आपको वीडियो पसंद आ रहा है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों में शेयर करें और चैनल पर आया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर से ऑन रखें, ताकि जब भी मैं कोई नई वीडियो अपलोड करूं उसका नोटिफिकेशन जो है आपको सबसे पहले मिल सके। सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन ऑन रखें। अगला क्वेश्चन है, भारत का निम्न में से कौन सा राज्य यहूदियों को धार्मिक अल्पसंख्यकों के रूप में मान्यता नहीं देता है? कौन सा राज्य यहूदियों को धार्मिक अल्पसंख्यक के रूप में मान्यता नहीं देता है? तो यह है केरल राज्य। करेक्ट आंसर सी हो जाएगा। किस राजा ने अपनी माँ से शादी की थी? किस राजा ने अपनी माँ से शादी की थी? तो ओडेपस ने जो है अपनी माँ से शादी किया था। डी आंसर हो जाएगा। भारत की सबसे लंबी मुख्य भू तटरेखा इनमें से किस राज्य में है? भारत की सबसे लंबी मुख्य भू तटरेखा इनमें से किस राज्य में है? तो यह है गुजरात राज्य में। करेक्ट आंसर ये हो जाएगा। गुजरात राज्य का तटरेखा जो है 1214 किलोमीटर है। भारत में दूसरी सबसे लंबी समुद्र तट आंध्र प्रदेश का है। आंध्र प्रदेश का समुद्री सीमा 973 किलोमीटर है। भारत का समुद्री तटीय राज्य केरल, गोवा, कर्नाटक, महाराष्ट्र, गुजरात, पश्चिम बंगाल, उड़ीसा, आंध्र प्रदेश और तमिलनाडु है। विश्व में सर्वाधिक लंबी तटीय सीमा रेखा कनाडा देश का है। भारत की कुल स्थलीय सीमा 15,106.7 किलोमीटर है। भारत की जलीय सीमा कितनी है? तो 7516.6 किलोमीटर है। याद रखना है आपको सारी बातें। नालंदा विश्वविद्यालय को विश्व के महान प्राचीनतम विश्वविद्यालय में से एक तथा महत्वपूर्ण बौद्ध शैक्षणिक उत्कृष्टता केंद्र माना जाता है। इसकी स्थापना किस भारतीय शासक ने की थी? तो देखिए इसकी स्थापना जो है कुमार गुप्त प्रथम ने, याद रखना है कुमार गुप्त प्रथम ने किया था। ये आंसर हो जाएगा। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के कराची अधिवेशन का आयोजन 1931 में किया गया था। इसकी अध्यक्षता किसने की थी? तो देखिए इसकी अध्यक्षता जो है सरदार वल्लभ भाई पटेल ने किया था। बी आंसर हो जाएगा। राज्य सूची में स्थानीय महत्व के विषय शामिल होते हैं, इनमें से कौन सा राज्य सूची के अंतर्गत आता है? तो इनमें से जो है सार्वजनिक स्वास्थ्य और स्वच्छता जो है ये राज्य सूची के अंतर्गत आते हैं। करेक्ट आंसर ये हो जाएगा। अल नीनो के संबंध में कौन सा कथन सही है? तो अल नीनो के संबंध में जो है करेक्ट आंसर डी हो जाएगा। यह प्रशांत महासागर के पृष्ठीय जल का असामान्य रूप से गर्म होना है। ठीक है। उस देश का नाम बताइए जो दक्षिण एशियाई मुक्त व्यापार क्षेत्र का सदस्य नहीं है। उस देश का नाम बताइए जो दक्षिण एशियाई मुक्त व्यापार क्षेत्र का सदस्य नहीं है। तो सिंगापुर नहीं है। डी आंसर हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन सा भारतीय स्थल यूनेस्को के विश्व धरोहर स्थलों की सूची में शामिल नहीं है? यूनेस्को के विश्व धरोहर स्थलों की सूची में कौन शामिल नहीं है? तो करेक्ट आंसर डी हो जाएगा, मांडू। मध्य प्रदेश में स्थित स्मारकों का जो समूह है ये यूनेस्को विश्व धरोहर स्थलों की सूची में शामिल नहीं है। निम्नलिखित में से किसे भारत का पहला स्थानीय भाषा समाचार पत्र वर्नाकुलर न्यूज पेपर माना जाता है? किसे माना जाता है?
तो ये माना जाता है समाचार पत्र दर्पण को। ठीक है, भारत का पहला स्थानीय भाषा समाचार पत्र वर्नाकुलर न्यूज़पेपर समाचार दर्पण को माना जाता है। ये आंसर हो जाएगा। भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद के अनुसार प्राकृतिक पर्यावरण की हीन सुरक्षा प्रत्येक नागरिक का मौलिक कर्तव्य है? किस अनुच्छेद के अंतर्गत? अनुच्छेद 51(1) के अंतर्गत। डी आंसर हो जाएगा। भारतीय शास्त्रीय नृत्य शैली कुचिपुड़ी की उत्पत्ति किस राज्य में हुई है? तो कुचिपुड़ी जो है इसकी उत्पत्ति आंध्र प्रदेश में हुई है। ठीक है, बी आंसर हो जाएगा। Pacific ring of fire, Pacific ring of fire के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है? तो करेक्ट आंसर डी हो जाएगा। पैसिफिक रिंग उत्तरी अमेरिका और दक्षिणी अमेरिका के पूर्वी तटों को कवर करता है, तो ये कथन गलत है। ठीक है, पैसिफिक रिंग ऑफ फायर के संबंध में ये बाकी ये तीनों जो है करेक्ट है। इसकी लंबाई लगभग 40,000 किलोमीटर है। यह सक्रिय ज्वालामुखियों में से एक बेल्ट है। सक्रिय ज्वालामुखियों की एक बेल्ट है। पृथ्वी के 75% ज्वालामुखी रिंग ऑफ फायर में स्थित है। याद रखना ये तीनों करेक्ट है, चौथा गलत है। नीलगिरी पहाड़ियों यानी नीलगिरी हिल्स के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है? तो यहाँ पर चौथा सही नहीं है। यह कर्नाटक का एक पहाड़ी क्षेत्र है, तो ये गलत कथन है। ठीक है, और बाकी ये तीनों करेक्ट है। इन पहाड़ियों पर बड़े पैमाने पर चाय और कॉफ़ी उगाई जाती है। डोडा बेटा इन पहाड़ियों की सबसे ऊंची चोटी है। यह भारत के पश्चिमी घाटों में स्थित है, नीलगिरी पहाड़ी। ठीक है, याद रखना है। संयुक्त राष्ट्र यानी यूएन प्रणाली सह प्रमुख अंगों पर आधारित है। निम्नलिखित में से कौन सा अंग इसके अंतर्गत नहीं आता है? तो करेक्ट आंसर ये हो जाएगा संयुक्त राष्ट्र खाद्य और कृषि संगठन जो इसके अंतर्गत नहीं आता है, संयुक्त राष्ट्र के अंतर्गत। संविधान सभा के स्वतंत्र भारत के लिए संविधान का मसौदा तैयार किया, इसका गठन किसके अंतर्गत किया गया था? तो देखिए इसका गठन जो है कैबिनेट मिशन योजना 1946 के अंतर्गत किया गया था। ड्रीम्स फ्रॉम my father पुस्तक के लेखक कौन है? ड्रीम्स फ्रॉम my father पुस्तक के लेखक कौन है? तो देखिए यह पुस्तक जो है बराक ओबामा के द्वारा लिखा गया है, ये आंसर हो जाएगा। निम्नलिखित खनिजों में से कौन सा शुद्ध रूप में पाया जाता है? तो देखिए शुद्ध रूप में जो है तांबा पाया जाता है, बी आंसर हो जाएगा। निम्नलिखित में से किस किस प्रक्रिया द्वारा नाइट्रोजन वायुमंडल में छोड़ी जाती है? नाइट्रोजन वायुमंडल में किस प्रक्रिया द्वारा छोड़ी जाती है? तो जैव नाइट्रोजन यौगिकरण प्रक्रिया के द्वारा छोड़ी जाती है। सी आंसर हो जाएगा। जब नींबू के रस को खाने के सोडे पर डाला जाता है तब उसमें तेज उत्फुल्लन होता है क्योंकि उसमें उत्पन्न गैस होती है। तो कौन सी गैस उसमें उत्पन्न होती है? तो कार्बन डाइऑक्साइड गैस उत्पन्न होती है। सी आंसर हो जाएगा। सौर बैटरियों यानी सेलों में प्रयुक्त पदार्थ कौन सा होता है? सौर बैटरी यानी सेलों में प्रयुक्त पदार्थ कौन सा होता है? तो सिलिकॉन होता है। ठीक है, बी आंसर हो जाएगा। फ्लैश बल्ब का तार किसका बना होता है? फ्लैश बल्ब का तार किसका बना होता है? तो मैग्नीशियम का बना होता है। ठीक है, सी आंसर हो जाएगा। निम्नलिखित में से सूक्ष्म तत्व कौन सा है? सूक्ष्म तत्व कौन सा है? तो करेक्ट आंसर ए हो जाएगा, क्लोरीन जो है सूक्ष्म तत्व है, ए आंसर हो जाएगा। काला स्वर्ण के रूप में माने जाने वाला प्राकृतिक संसाधन निम्नलिखित में से कौन सा है? काला स्वर्ण के रूप में माने जाने वाला प्राकृतिक संसाधन कौन सा है? तो ये है कोयला। ठीक है, ये आंसर हो जाएगा। उसके बाद यहाँ पर हमारा अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सी धातु मुक्त अवस्था में पाई जाती है? आपके लिए होमवर्क क्वेश्चन रहेगा। ठीक है, ऑप्शन है आपके पास तांबा, लोहा, जस्ता या फिर सीसा। तो दोस्तों ये आपके लिए होमवर्क क्वेश्चन है, यदि आपको इसका आंसर पता हो तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। और आप इन 42 क्वेश्चन में से कितने क्वेश्चन स्कोर कर पाए हैं ये भी आप कमेंट में बता सकते हैं। और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन यानी जो घंटे का निशान है उसे ज़रूर से ऑन कर दें, ताकि जब भी मैं कोई नई वीडियो अपलोड करूं उसका नोटिफिकेशन जो है आपको सबसे पहले मिल सके। तो सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन ऑन रखें। ठीक है, मिलते हैं अगले वीडियो में। नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।